हाई दोस्तों मैं हूँ सूरत शर्मा और मैं भी आपका स्वागत करता हूँ ड्रीम प्रॉपर्टी 99 में हम आपके लिए लेकर आए है 3BHK का फ्लाट वो भी कितने माले के बिल्डिंग में 23 माले के टावर अपर्टमेंड में आपके लिए लेकर आए है त्री बेडरूम हॉल किचन का फ्लाट और 751 का एरिया लेकर आए है लेकिन इस वीडियो के लाने का एक बहुत ही बड़ा कारण है बहुत ही बड़ा हमारा मकसद है और वो मकसद ये है कि इस फ्लाट पे आपको फ्लाट पाच लाख रुपय का डिस्काउंड मिलाएगा त्री बेडरूम हॉल किचन का भी फ्लाट हमारे पास अवेलेबल है जिसमें आपको तीन लाख रुपय का डिसकाउंड मिलता है वो भी सिर्थ ये जो ओफर अवेलेबल है आने वाले अक्षय तृति के मौके तक तो जल्दी से जल्दी आईए और फ्लाट बुक कर है अभी हम लोग आपको सैंपल फ्लाट दिखाने वाले हैं त्री बेडरूम हॉल किचन का दोस्तों किसी वीला से किसी बंगलो से ये कम नहीं है बहुत ही लाज हवा फ्लाट है हमने इसको फरनीचर के साथ में इसको आपको वीडियो दिखा रहे फिलाल फरनीचर नहीं मिल क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत सारे लोग जिम में जुआंटि से यह आपके घर से निकल आराम से जय सकते हो और जिम में जाने के दिखाने जा रहे हैं दोस्तों आप हमारे साथ वीडियो में बने रहो और इस वीडियो को लाइक करो शेयर करो और सब्सक्राइब करो और नाइको स्टेशन से अबरे पिक अब डॉप ब्रॉप भी अविलेबल आगे हम लोग देखते हैं फ्लैट का सैंपल जो यहां से स्टा किचन से लगते हैं आपको मिल जाती बाल के निए दोस्तों एक सेकेंड मैं दिखा देता हूं आपको जो है नीचे का यह मौडुलर किचन मौडूलर मिलेगा यह इसके लिए आपको आकर चेक करना होगा मिलेगा कि नहीं क्योंकि यह हम लोग कंफर्म नहीं है और लेकिन इ यहाँ पर आना होगा इंक्वारी करना होगा शायद ओफर में यह लोग देंगे कि नहीं वह पता नहीं है लेकिन आप आ जाए तो आपको पूरा information मिल जाएगा यह है हमारा kitchen kitchen में आपको dry balcony भी मिल जाता है यहाँ पर washing machine से दिखेगा वह आपको exactly इसमें समझ में आ जाता है तो यह था हमारा kitchen का काफी बड़ा हाइट है आप देख सकते हूँ नीचे से तो यह था हमारा kitchen आई अभी अमरिता जी क्या दिखाते हैं हम लोग देख लेते हैं यह हमारा living room काफी बड़ा यह एक्शली लाइव है पूरा furniture लाइव है यह furniture आपको नहीं मिलेगा हम लोग ने live करके रखा हुआ है ताकि आपको समझ में आ जाएगा कि आपका furniture लगने के बाद यह सारा space कैसा दिखाई देगा यहाँ पर हमारा बालकनी आ जाता है बड़ा काफी बड living room में तो हमने kitchen देख लिया living room देख लिया अब अमरिता जी से पूछते कि हमें अगला वो क्या दिखाने वाली है अच्छा ओके यह रहा हमारा common washroom अभी हमने space से यह आपर entry किया यह वाश्रूम हमें मिल जाता है यह वाश्रूम का जो fitting से as it is मिल जाएगा आपको यह जो fitting स यह सब shower वगर everything तो आपको ventilation भी मिल जाता है वाश्रूम में mirror है ठीक है इस mirror में आप मेरे face को देख सकते हो हाई दोस्तों तो यह आप न वाश्रूम वाश्रूम में भी काफी अच्छा height लिया गया है यह जो shower आप देख सकते हो काफी height पे है no time pass एक्टम exact shower है देखो यह मेर उपर अप space को अप अंदाजा लगा सकते कि कितना space है तो अच्छे से shower आप ले सकते हो shower बाद तो अभी हम देखते हैं हमने washroom देख लिया जो toilet bathroom common अब अमरिता जी कहा गई खो गई कहा हो अमरिता जी हाँ यह हमारा आ जाता है normal bedroom हाँ यह हमारा आ गया first bedroom जो की normal है without master है तो first bedroom को हम लोग देख लेते हैं यह भी live है यह bed है यह पिलो वगर इस पर सजाया गया है interior काफी अच्छे से किया गया है यहाँ पर wardrobe का space है और यह अगर wardrobe यहाँ पर नहीं रहेगा तो space और बढ़ जाएगा यहाँ तो यह था हमारा खुबसरत सा पहला bedroom अब हमारा आ जाता है second bedroom जो की है master bedroom हाँ इस तरफ right में हमारा second bedroom है यहाँ से इसका door आ जाता है यह पर door रहेगा इस bedroom का और यहाँ पर यह बीच का master toilet bathroom है तो यह फिटिंग सारे आपको as it is मिल जाएगा बहुत ही खुबसरत है ventilation है सब कुछ है height है और अगला क्या है यह राब bedroom यह जो bedroom है काफी space है इस बाजू में भी आप देख सकते हो यहाँ पर wardrobe है और इस बाजू में भी काफी space है उस बाजू में भी face अपना spaces है यहाँ पर और बहुत ही खुबसरत तरीके से इस bedroom को सजाया गया है जब आप रहने को आओगे तो live इसी तरह से या तो almost ऐसा ही आपका lifestyle होगा आप इसी तरह से सब कुछ experience कर सकते हो तो यह था हमारा second bedroom और यह हमारा wardrobe है काफी बड़ा यह अगर wardrobe को हटा देते या तो रखते हैं तो space में differences आता है तो यह हमारा बीच का स्पैसेज यह आप डोर अब हमको डुणना है फिर से अमरिता जी को तीसरा master bedroom दोस्तों अच्छा तीसरा भी master bedroom है तो यह देखिए किता सुन्दर मुझे तो बहुत पदल आ रहा है क्या बात है तो फिर क्या plan क्या है है अप साइड विजिट कीजिए और आप जरूर आपको पसंद आएगा विजिट करना आपका time waste नहीं होगा दोस्तों हम चाहते कि आपका बिल्कुल भी time waste नहीं तो आप देख सकते इस तरह से live आप रह सकते हो और आगे का नहीं दिखाएंगे आगे क्या है इस bedroom में यह द मिल जाएगा दोस्तों और आप देख सकते शावर और यह सारे फिटिंग कर सकते हैं यह मोका अपने हाथ से मत जाने दो क्यूंकि कुछ ही यूनिट्स हमारे पास left है यह हमारा था तीसरा बेडरूम जो की बहुत ही खूबसूरत है और बड़ा-बड़ा आपको sliding window में जाता आपको सपनों का घर लेना है तो आप स्क्रीन पे दिएगे नंबर पे हमें contact कीजे हम आपको और भी डीटेल बेजेंगे साइड विजिट के लिए आप नाइगव स्टेशन पे आ जाएए वहां से हमारा पिकप ड्रॉप है अगर आप डाइरेक आना चाहते हो आपके गाड़ी से साइड विजिट के लिए तो हम आपको location बेज देंगे और आप जल से जल आईए और यह आपर flat book कीजिए अच्छा को बताना मत सीकेट रखना पहले आप बुक करना उसके बाद में अपने दोस्तों को लेके आना और अपने जान पहिचान वालों को बताना लेकिन सबसे पहले इस ओफर का आप फायदा उठाना अभी हमें पर्मिशन दीजिए हम मिलते अगले वीडियो में तब तक कि लिए बाई बाई टेक एर जैनी जैमारस्टा ओके बाई